आपने सुना होगा कि शराब घर का नाश कर देती है लेकिन अब देख भी लीजिए ताजा मामला सोनीपत के गाउं सिट वाली का है जहां शराब के नशे में छोटे भाई ने अपने सगे बड़े भाई को चाकू से गोत कर मोद के खाट उतार दिया बताया जा रहा है के दोनों भाईयों में पहले शराब पीने को लेकर जगड़ा हुआ जिसके बाद छोटे भाई ने बड़े भाई पर चाकू से ताबर दोड हमला कर दिया परिजनों को इस बाद की भनक लगी तो घायल लोकेश को एक नीजी एस्पता ले जाया गया जहां डॉक्टरों ने उसे मृत खोशित कर दिया वारदात की सुछना मिलने के बाद सोनीपत पुलिस मौके पर पहुची और जान शुरू कर दी मोहाना थाना प्रभारी दिलबाग सिंग ने बताया कि गाउ सिट वाली से डायल 112 को शिकायत मिली थी कि एक शक्स ने अपने बड़े भाई की चाकों से गौत कर हत्या कर दी है जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुची पुलिस ने लोकेश के भाई पर हत्या की धारा के तहत मुकत्मा दज कर लिया है और मामली की कमभीरता से जाच की जारे ही है हाला कि अभी तक सोनीपत पुलिस लोकेश के भाई को गिरफतार नहीं कर पाई है और लेकिन गिरफतारी के लिए प्रयास किये जा रहे है सोनीपत से सनी मलिक पंजाब के स्ट्री टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप यूटीब फेस्बुक पर देख रहे है तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद